बिहार विद्याले परिक्षा समीती से जितने भी परिक्षारती मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परिक्षा 2023 में समलित होने जार हैं तो आप लोग का काफी दिन से इंतजार है अभी तक आप लोग का डमी रजिस्टेशन कार्ड जारी नहीं किया गया है तो फाइनली बिहार विद्याले परिक्षा समीती के तरफ से आज एक आपके रजिस्टेशन को लेकर अपडेट आया है इस पूरे अपडेट में जानकारी दिया गया है कि काफी ऐसे विद्यार थी है कि देखिए जिनके चातर के माता-पिता के नाम के जगह पर अंग्रेजी का A & D कुछ भी लिख दिया गया है या कुछ भी अंग्रेजी का लेटर A, B, C, D, D या फिर ऐसे लिख दिया गया है सुरूटी मिल रहा है आपके पंजियन में और फिर यहां पर जनकारी दिया गया है कि एक ही चातर के दो पंजियन फॉर्म भरे गये हैं उनमें एक में अंग्रेजी अक्षर में तो दूसरे क नाम लिखा है कई चातर के पंजियन फॉर्म में एक ही बात को दो बार लिखा गया है इसे डबल रिकॉर्ड हो गया है अपका नाइट में परिक्षाती मैटरी की बोर्ड परिक्षा 2023 में देंगे आप जानते हैं आपका नाइंथ में रही स्टेसन हो जाता तो जिनका भी र नाच किया तो देख रहा है कि काफी विद्यार्तियों के आवेदर में तूरूटी है ऐसे में इसकूल को पत्र लिकर बताया गया कि एक सब्ता के समय में अरफात के साथ दिन के अंतरगत आज से लेकर साथ दिन के अंतरगत है ऐसे छात चात्राओं के रजिश्टेसन में पर बड़ी एक पंजियन पर दो दो छात्र नाम की जगह E N A C D जैसे अक्छर लिखे गए हैं अग्यात परिक्षारतियों के परिक्षा में सामिल कराने का खेल और यहाँ पर जनकारे दियागा कि रद हो सकता इन स्कूलों के सभी रजी स्टेसन यहाँ पर काफी ऐसे हर जीला साथ उसी स्कूल बिसेस पर करवाई भी किया जाएगा इस खबर से आपको क्या समझना है तो देखिए आपको थोड़ा सा भी चिंता नहीं लेना है आप अगर अपना रजीस्टेसन कार्ड अच्छा से भर के स्कूल में जमा की है तो आपके रजीस्टेसन कार्ड में कोई थbung में घृए तो आपको थोड़ा सा भी चिंथी थोने कि आउसकता नहीं है आपको निश्चिंत रहना आ अप अगर रजीस्टेसन अच्छा से अपना रजीस्टेसन फॉर्म जो मिला ता उसको भरे होंगे तो आपका रजीस्टेसन कार्ड आएगा अब समझेगा में बात कि काफी विद्यार्थियों का नाम ही गाइब है काफी विद्यार्थियों के नाम के जगा पर ABCD का कोई अक्षर लिख दिया गया है तो इस खबर से जानकारी मिल गया कि आपका dummy registration card जल्द जारी होने वाला है और जितने विद्यार्थियों का रिष्टेशन छुट गया है कि किसी कारण भूसमान दिज्वा आपका नाहिंत पर रिष्टेशन नहीं हो पाया या या लेबैंथ में आप रिष्टेशन नहीं करा पाया आपको 12 का परिख्षा देना है 2013 में तो आप ही विद्यार्थियों का प्रसुर आता है कि हमारा रजिस्टेशन शूट गया है तो हम क्या करेंगे तो आपका जैसे ही dummy रजिस्टेशन काड जारी होगा वैसे ही फिर एक बार बिहार भी डाले परिक्षा समीती रजिस्टेशन का मौका देता है या फिर आपका ओरिजिस्टेशन काड आएगा है तभी आपको रजिस्टेशन का मौका मिलता है या जब फॉर्म भराता है उसमें भी आपको रजिस्टेशन नए रजिस्टेशन कराने का मौका दिया जाता है लेट फाइन के साथ तो डमी रजिस्टेसन कार्ड तयार करते हैं तो डमी रजिस्टेसन कार्ड तयार हो रहा है साथ दिन का समय दिया गया इसकूल तुरूटी में सुधार कर लेगा साथ दिन के बाद आपका कभी भी डमी रजिस्टेसन कार्ड जारी हो जाएगा तो यह डमी रजिस्टेसन कार् यह बता रहा है कि काफी विद्यारतियों के पंजियन में गलबड़ी है लेकिन इससे आपको ड़ने की आउसकता नहीं है अगर आप जो भी रजिस्टेशन फॉर्म मिला था उसको अच्छा से आप भरे होंगे तो आपके रजिस्टेशन में कोई भी गलबड़ी नहीं होगा तो बिहार बोड़ वैसे इसकूल पे करवाई कर रहा है बोलाए कि पहले साथ दिन का समय दिया गया है रजिस्टेशन में सुधार कर लें अगर नहीं सुधार करते हैं तो वैसे रजिस्टेशन को रद कर दिया जाएगा लेकिन इस खबर से सबसे महत्तव पुन जानकारी जो आपको समझना हुई है कि देखिए रजिस्टेशन कार्ड में गरवड़ी बिहार बोड को तभी पता चलता है जब बिहार भी दाले प्रक्षा समीति आपके रजिस्टेशन कार्ड उसके साथ डमी रजिस्टेशन कार्ड तैयार कर रहा है तभी उसको एक गरवड़ी उ कोई कि जो dummy registration card आएगा उस dummy registration card का वही काम होता है कि उसमें कोई भी आपके जनकारी में तुरूटी है जैसे कि आपके नाम में माता-पिता के नाम में जनम तीथी में याप विशाय में कोई बदलाव कराना चाहते हैं तो सभी आप dummy registration card के माधियम से करा सकते हैं जल्दी इसी मन्त में आपका dummy registration card metric interboard परिक्षा 2023 का जारी होगा आप जैसे ही dummy registration card जारी होगा उसे आप डाउनलोड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके registration card में कोई तुरूटी है कि नहीं अगर छोटा बड़ा कोई भी तुरूटी होगा तो उससे में date रहेगा ऐसे जैसे ही कोई अगला डेट आएगा dummy registration card या कोई भी आपके metric interboard परिक्षा 2023 को लेकर उसकी जनकारी हम आपको देंगे तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यबाद